अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।
नमस्कार, SM NEWS में आप सभी का स्वागत है। आज हैं हम कलम के उस जादूगर के साथ जिन्होंने अपनी कलम से पूरे देश प्रदेश की निगाहों और बहुजन समाज की आवाज़ को बदल के रख दिया है। Shanti Swaroop Boudh जी, जो अपनी किताबों से ही नहीं अपने व्यक्तित्व से भी पूरे देश के ऊपर हावी होकर सर चढ़कर बोलते हैं। शांति स्वरूप जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद। जय भीम।
शांति स्वरूप जी, आप बहुजन समाज को रिप्रेजेंट्स करते हैं, बहुजन समाज की बात करते हैं, बहुजन समाज की किताबें छापते हैं। आप सभी महानुभावों की किताबें आपके समय प्रकाशन से आई हुई हैं। अधिकतर लोगों को जब हम लोग मिलते हैं या आपके सामने भी आई होगी, बाबा साहब के जो फोटो है, लोग चाहते हैं कि वो गांधी की फ़ोटो की जगह बाबा साहब का फ़ोटो लगा रहे हैं, जबकि फ़ोटो का कोई विशेष नहीं होता। लेकिन क्या कारण है कि वो लोग ऐसा चाहते हैं, बहुजन समाज के लोग, कि जो नोट के ऊपर फ़ोटो होना चाहिए वो बाबा साहब का होना चाहिए, गांधी का नहीं। उसके बारे में बताएं।
देखिए, बात आपने बिल्कुल ठीक पहुंची पूछी है कि वास्तव में जो इस देश का बहुजन समाज है, जो आज अपने दुश्मनों को और अपने दोस्तों को पहचानने में कामयाब हुआ है, तो उसे गांधी जी बहुत अखरते हैं।
जी।
कारण क्या है कि बेवर्ले निकोलस एक इंग्लिश राइटर हैं, उन्होंने इनसाइड एशिया नाम की एक किताब में बाबा साहब के बारे में लिखा है कि वो दुनिया के छः विद्वानों में से एक थे, और उसी किताब में वो लिखते हैं कि बाबा साहब के हवाले से कि इस देश के बहुजनों का गांधी से बड़ा कोई दुश्मन हुआ नहीं। गांधी को राष्ट्रपिता कह देते हैं, मैं इस मत से सहमत नहीं हूँ। राष्ट्रपिता वो होता है जिसकी विचारधारा पर उसका राष्ट्र चलता है। गांधी एक सोटी लेकर चलते थे, लंगोटी पहन के चलते थे, मगर सोटी लंगोटी तो नेहरू ने स्वीकार नहीं की, शास्त्री जी ने भी स्वीकार नहीं की, वीपी सिंह ने भी स्वीकार नहीं की। आज का जो नरेंद्र मोदी है वो भी लंगोटी नहीं पहनता, हाथ में सोटी लेके नहीं चलता ना। उनकी विचारधारा तो ये थी कि आप खद्दर पहनो, जंगलों में रहो, पेड़ के ऊपर घोंसला बना के रहो। वो साइंटिफिक ग्रोथ के तो बिल्कुल पक्ष में नहीं थे। मगर आज देश जो साइंटिफिक ग्रोथ कर रहा है तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की आइडियोलॉजी को फॉलो करके कर रहा है। तो जो राष्ट्र जिस महापुरुष के रास्ते पर चलता है वही राष्ट्र पुरुष है, वही राष्ट्रपिता है। तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को ये सरकार भुला देना चाहती है, इस देश की जनता बाबा साहब को अपने सिरोधारी रखना चाहती है। और जो सरकार तो गांधी को स्थापित करना चाहती है, जनता बाबा साहब को स्थापित करना चाहती है। गांधी में अपने जो हमारे अधिकारों का हत्या हुई है वो तो गांधी के माध्यम से ही हुई है। और गांधी को बापा, बाबा कह, बापू कहते हैं, हमारे बाबा साहब को बाबा कहते हैं। मैं तो दिल्ली वाला हूँ ना, हमारे बाप को कहते हैं बाबा और बापू कहते हैं बाप के बाप को। तो बहुत अंतर है बाप में और बापू में। गांधी एक दाई थे, बाबा साहब हमारे जो भावनाएं हैं उसके हिसाब से देखा जाए तो वो हमारी माँ थे। दाई कभी भी माँ का स्थान ग्रहण नहीं कर सकती। वो तो एक थोड़ा सा पैसे के लालच में, तनख्वाह के लालच में एक बच्चे का लालन पालन करती है। वो ईमानदारी से करे या बेईमानी से करे वो बात अलग है, मगर माँ तो माँ होती है ना। बच्चा तो उसके जिगर का टुकड़ा होता है, वो तो उसके अपनी जान पर खेल कर भी अपने बच्चे की रक्षा करती है, उसका पालन पोषण करती है, उसका संरक्षण करती है। तो माँ में और दाई में जो अंतर है वो अंतर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर में और गांधी जी में है। अब आप ये देखिए, जो हमारे भारतवर्ष का जो नोट है, हर एक पर गांधी को ले आए, हर एक पर गांधी को ले आए, क्या बेईमानी है? कहते हैं भाई अमेरिका में जो डॉलर है उस पर वहाँ के राष्ट्रपति का फोटो है। गलत, राष्ट्रपति का फोटो नहीं है, वो सारे राष्ट्रपतियों का फोटो है, सारे महापुरुषों के फोटो हैं, एक के नहीं है। तुमने एक कर ही रखा हुआ है। वो क्यों रखा हुआ है कि हमारे सबसे बड़े पराक्रमी सम्राट अशोक की चार शेर की मूर्ति, जो इस देश की सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि है, जिंदा प्रतिनिधि है, सफल प्रतिनिधि है, गौरवशाली प्रतिनिधि है, उस प्रतिमा को तुमने निरस्त करके उसमें गांधी ला के रख दिया। गांधी का और सम्राट अशोक का क्या मुकाबला है साहब? मगर ये सरकार ने बड़ी गलतियां की हैं। एक गलती ये भी की है, जनता किसी भी हालत में गांधी को स्वीकार नहीं कर रही है। और अगर उसको स्वीकार कर रही है ना तो बता दो, जब 2 अक्टूबर आता है कितनी जयंतियाँ मनती हैं जनता में, सब सरकारी महकमों में कार्यक्रम होते हैं, सरकारी लोग होते हैं, मगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की जयंती का ये आलम है साहब, 2 महीने पहले शुरू हो जाती हैं और 2 महीने बाद तक चलती हैं। और ना केवल दिल्ली में चलती, राजधानी में, ना केवल महाराष्ट्र में चलती है, उनके होमलैंड में, बल्कि सारी दुनिया में उनकी जयंतियाँ मनाई जा रही हैं। ज्यों-ज्यों समय बीतता जा रहा है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की छवि उतनी ही विस्तृत होती जा रही है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की डेथ हुई थी 6 दिसंबर 1956 को, तो 7 दिसंबर को बम्बई के दादर चौपाटी पर जो उनका अंतिम संस्कार हुआ था और वहाँ पर जो प्रवचन हुए थे उसमें डैडी एन शिवराज ने एक प्रवचन दिया था और उसमें कहा था कि dead Ambedkar is more powerful than lived Ambedkar, यानी कि जो मृत अंबेडकर है, जो मरे हुए अंबेडकर हैं, वो जीवित अंबेडकर से अधिक शक्तिशाली हैं। तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की शक्ति उनके जाने के बाद आज सारी दुनिया में बड़े आराम से आप देख सकते हैं उनकी जयंतियाँ, उनके, उनके ऊपर रिसर्च सेंटर्स, उनके नाम पर स्कूल कॉलेज सारी दुनिया में खुल रहे हैं। अमेरिका में, कनाडा में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, पेरिस में, जापान में, ताइवान में, वियतनाम में, चीन में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, जहाँ जहाँ हमारा संपर्क है हम देखते हैं कि सब जगह बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को स्थापित करने का काम कर रहा है। गांधी जी की छवि धूमिल होती जा रही है, बाबा साहब की छवि प्रबल होती जा रही है। ये आज के इस ज़माने का सबसे बड़ा सत्य है। जो व्यक्ति गीता में यकीन रखता हो, जो व्यक्ति अंधविश्वास में, वर्ण आश्रम में यकीन रखता हो, वो इस देश का नायक कभी नहीं हो सकता। हाँ, षड्यंत्रों से आप उसको नायक बना सकते हैं, मगर जनता की भावना पर, जनता के अपनी भावनाओं के आधार पर गांधी जी को रद्द कर दिया है, निरस्त कर दिया है। ये आज का सबसे बड़ा सत्य है।
आप थे हमारे साथ Shanti Swaroop Boudh जी, जिन्होंने बड़ी खूबसूरती से बताया कि आज क्यों बहुजन समाज का हर युवा युवती और लोग क्यों चाहते हैं बाबा साहब का नोट पे फोटो।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।